ये स्परिचुअल साइंस 2022 फरवरी की है। गुरु भाई लिखते हैं, नहीं, गुरु बहन है ये। आ, मुझे काफी समय से बवासीर था, काफी इलाज करवाया, लेकिन कुछ समय तक आराम रहता, फिर वापस दिक्कत होने लग जाती। इसकी वजह से अच्छे से खाना भी नहीं खा पाती, मतलब थोड़ा तीखा, चाय आदि इनमें दिक्कत आती थी। एक बार ऑपरेशन भी करवाया, लेकिन इतना आराम नहीं आया। हमारे गांव पलसावा में Gurudev Siyag's Siddha Yoga को करते हुए काफी लोगों को अलग-अलग बीमारियों में आराम मिला और मेरी छोटी बहन धनक धनकवर को भी अस्थमा जैसी बड़ी बीमारी में गुरुदेव का ध्यान करने से बहुत ज्यादा आराम मिला। इन सबको देखते हुए मैंने भी Gurudev Siyag's Siddha Yoga को करना शुरू कर दिया। नियमित अभ्यास के चलते मुझे भी आराम मिला और आज गुरुदेव की कृपा से मैं बवासीर जैसी बड़ी बीमारी से पूर्ण रूप से ठीक हूँ। अगर गुरुदेव मेरा हाथ नहीं पकड़ते तो पता नहीं क्या हो जाता। देखो, सभी से मेरा निवेदन है कि इस सिद्ध योग में हमारा कुछ नहीं लगता, इसमें किसी भी प्रकार के कर्म कांड करने की जरूरत नहीं है। ये पूरी तरह निःशुल्क है, इसलिए सभी को इस सिद्ध योग को करना चाहिए। जय गुरुदेव। आंतों की बीमारी से निजात। ये गुरु भाई हैं जय सिंह यादव, छपरा बिहार से। मेरा नाम जय सिंह यादव है, मैं छपरा बिहार का रहने वाला हूँ। दो साल पहले 24 जून को डॉक्टर की गलती से दवा का रिएक्शन हुआ। ऊपर से डॉक्टर ने दो इंजेक्शन और लगा दिए। नतीजा ये हुआ कि मेरी आंतें सूख गई और लेटरिन आना बंद हो गया। घर वालों को बताया तो विश्वास नहीं हुआ कि ऐसा कैसे संभव है। घर वालों को बताया तो विश्वास नहीं हुआ कि ऐसा कैसे संभव है कि भोजन लेने के बाद भी तुम्हारा लेटरिन नहीं हो रहा। इस तरह से काफी दिनों में एक बार होता और इस दर्द को मैं चार महीने तक सहता रहा। धीरे धीरे मेरी आवाज भी आना कम हो गई। मुझसे ये स्थिति सहन नहीं हो रही थी। मैंने सुसाइड यानी कि आत्महत्या करने का सोचा और ट्रेन के आगे कूद गया, लेकिन गुरुदेव को कुछ और ही मंजूर था। थोड़ी चोट लग गई लेकिन मैं बच गया। फिर मेरे मामा जी ने मुझे वाराणसी में बहुत सारे डॉक्टरों को दिखाया, थोड़ा सा सुधार हुआ। फिर मेरे मामा जी ने गुरुदेव के दर्शन की जानकारी दी और बोले, इस मंत्र से सारी बीमारियां ठीक हो जाती है।
फिर मैंने गुरुदेव का मंत्र जप, जाप और ध्यान लगातार किया। इसका परिणाम यह हुआ कि मुझे जो समस्या थी वो एक महीने में बिल्कुल ठीक हो गई। आज मैं पूर्ण रूप से स्वस्थ हूँ। नहीं तो मैंने तो सुसाइड करने की पूरी कोशिश की थी, लेकिन कहते हैं ना, जाको राखे साइया मार सके न कोई, बाल न बांका कर सके जो जगबैरी होए। संत कबीरदास जी ने सत्य कहा है कि यदि भगवान की छत्र छाया में कोई आत्मा है तो पूरा जगत ही चाहे उसका दुश्मन क्यों ना हो, पर उनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। पंद्रह दिन तक लेटरिन नहीं आना और आवाज कम होना जैसी भयानक बीमारी के से कल्कि भगवान ने मुझे बचा लिया। सच में हमारे गुरुदेव जैसा कोई नहीं। इसलिए आप सभी से अनुरोध है कि इस सिद्धियोग को आप खुद भी करें और सभी को इस सिद्धियोग की जानकारी दें, ताकि जैसे हमारा भला हुआ है ठीक वैसे ही सभी का हो, पूरी मानव जाति का कल्याण इस सिद्धियोग से हो। इसलिए सभी को गुरुदेव के दर्शन की जानकारी दें। ऐसे पूज्य गुरुदेव के चरणों में कोटि कोटि नमन। जय सिंह यादव, छपरा, बिहार।